नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आप लोग से National Scholarship का एक नया प्रॉब्लम के बारे में बात करेंगे, जो कि बहुत सारे स्टूडेंट के साथ अभी ये प्रॉब्लम आ रहा। तो अगर आप लोग National Scholarship अप्लाई किए हैं तो क्या नया प्रॉब्लम है? 90% स्टूडेंट ये प्रॉब्लम का सॉल्यूशन खोजता है और नहीं मालूम होने के कारण बहुत सारा स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव नहीं भी होता। तो क्या है नया प्रॉब्लम, कैसे इसको सॉल्व करना है, इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल्स में बताऊंगा। तो स्कॉलरशिप अप्लाई किए हैं तो थोड़ा सा टाइम निकाल के इस वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि हो सकता है आज नहीं तो कल इस तरह का प्रॉब्लम आपके साथ भी हो सकता है। तो क्या है नया प्रॉब्लम, चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए अब तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि कोई भी मैं नया वीडियो अपलोड करूँ National Scholarship अपडेट प्रॉब्लम का सॉल्यूशन रिलेटेड तो नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और अपने एक फ्रेंड को जरूर शेयर कर दीजिए, ताकि अगर हो सकता है उसको अगर इस प्रकार का प्रॉब्लम हो रहा तो कैसे उसको सॉल्व करना है। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। पहले बात करते हैं National Scholarship में क्या क्या वेरिफिकेशन होता है, उसके बाद पेमेंट मिलता है, ताकि आप लोग को समझने में आसानी हो, कोई दिक्कत ना हो। देख पा रहे हैं, पहले अगर हम लोग स्कॉलरशिप अप्लाई करते हैं तो under processing verification at institute level के पास जाता है, इंस्टीट्यूट लेवल वेरिफिकेशन करता है, यहाँ पर येस होता है, फिर डिस्ट्रिक्ट के पास जाता है, फिर उसका आधार वेरिफिकेशन येस रहता है। अगर हम लोग आधार कार्ड देते हैं तो जिस स्टेट में आधार कार्ड मैंडेटरी नहीं है, जैसे असम के स्टूडेंट वहाँ आधार कार्ड नहीं डालते तो वो नो ही रहता। बाकी उसके बाद हम लोग का bank validation होता है, फिर मेरिट बनता है, फिर पीएफएमएस के पास जाता है, उसके बाद हम लोग को पेमेंट रिसीव होता है। कोई भी अगर चीज़ अगर नो रहता, मतलब देख पा रहे एक स्टूडेंट के यहाँ पर सब कुछ यस है तभी इस स्टूडेंट को पेमेंट रिसीव हुआ, इनमें से कोई चीज़ नो रहता है तो पेमेंट रिसीव नहीं होता। बाकी यहाँ आधार वेरिफिकेशन का बात है, असम के स्टूडेंट का नो ही रहता है, लेकिन सभी कुछ यहाँ पर यस होना जरूरी है, ठीक है। तो अभी क्या नया प्रॉब्लम आ रहा है, जो कि 90% स्टूडेंट का इस प्रकार का प्रॉब्लम होता ही है, हो सकता है आज नहीं तो कल आपके साथ भी हो। तो अभी क्या मैसेज आ रहा है सभी स्टूडेंट का, या फिर बहुत सारा स्टूडेंट का मैसेज नहीं भी आ रहा, तो आप लोग कैसे चेक करेंगे? क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट जो फॉर्म में मोबाइल नंबर डालते हैं वो अपना नंबर नहीं डाल के अपना फ्रेंड का डालता है, या फिर फादर्स का डालते हैं, या फिर भैया का डालते हैं, या फिर किसी और का डाल देते हैं, जिसके कारण मैसेज तो कहीं और चला जाता है, लेकिन उसको इन्फॉर्म नहीं होता है कि क्या नया अपडेट करना है, क्या प्रॉब्लम है, जिसको हम लोग सॉल्व नहीं कर पाते। ऐसे बहुत सारे स्टूडेंट को पेमेंट नहीं भी मिला, ठीक है। तो क्या प्रॉब्लम है, एक स्टूडेंट हमको आज ईमेल किए हैं, जो कि मैं आप लोग को यहाँ पर दिखा रहा हूँ। तो हो सकता है अभी आपके साथ प्रॉब्लम अगर नहीं है तो हम आप लोग लॉगिन करके देख लीजिए, और अगर कुछ प्रॉब्लम पहले से है तो उसको कैसे सॉल्व करेंगे। पहले यहाँ पर देख लीजिए इसका क्या मैसेज आया, योर एप्लीकेशन इज. पहले समझ लीजिए, हो सकता है आज नहीं तो कल आपके साथ भी प्रॉब्लम हो, तो कैसे चेक करना है, कैसे लॉगिन करके कैसे इसको सॉल्व करना है, उसका प्रोसेस पूरा बताऊंगा।
आपको स्कॉलरशिप मिलेगा तो ज़रूर टाइम निकाल के दो सेकंड दो मिनट का टाइम निकाल के ज़रूर देख लीजिए, ठीक है। देख पा रहे इस स्टूडेंट का बता रहा है योर एप्लीकेशन आईडी इज़, ठीक है, एप्लीकेशन आईडी दिया है, your account details is not validate, ठीक है, log in on NSP and update your bank account details. अभी इसका बता रहा, मतलब इस स्टूडेंट का जो बैंक अकाउंट यहाँ पर वैलिडेट नो है, वो यहाँ पर bank account is not validate, मतलब NSP बोल रहा आपका जो बैंक अकाउंट आप जो NSP में फिल किए हैं वो वैलिडेट नहीं हो पा रहा है NSP पोर्टल से, जिसके कारण आपको पेमेंट नहीं मिलेगा। तो अभी हम लोग का अगर इस तरह का मैसेज आया है, हो सकता है आज नहीं तो कल आ भी सकता आपको, या फिर नहीं आया तो आप लोग लॉगिन करके कैसे चेक करेंगे कि bank validation यस हुआ कि नहीं हुआ, तो कैसे पता करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर देख पा रहे इस, अगर इस प्रकार का मैसेज आया है जिस जिसको मालूम है तो कैसे सॉल्व करेंगे। पहले हम लोग National Scholarship को ओपन कर लेते हैं, उसके बाद जो सेशन में हम लोग फॉर्म को अप्लाई करते हैं वो सेशन में लॉगिन करेंगे। फ्रेश का तो अभी नहीं आया होगा मैसेज, हो सकता है दो चार महीना बाद आए, लेकिन जो पिछले साल अप्लाई किए थे फ्रेश उन्नीस बीस में, फ्रेश अठारह उन्नीस या रिन्यूअल उन्नीस बीस, रिन्यूअल अठारह उन्नीस, ठीक है, हो सकता है जो लॉगिन करेगा उसके बाद लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ शो करेगा bank validation नो, ठीक है, बाकी यहाँ पर यस यस शो करेगा, इंस्टीट्यूट यस, डिस्ट्रिक्ट यस, क्योंकि उसके बाद ही bank validation होता है। Bank validation नो से मतलब यहाँ पर शो करेगा और आपको लेफ्ट साइड में बैंक अकाउंट अपडेट करने का एक ऑप्शन आएगा। पहले समझ लीजिए किस प्रकार का बैंक अकाउंट होना अब जरूरी है, क्योंकि your account is not validate, आपका अकाउंट NSP में वैलिडेट नहीं कर रहा, अभी क्या अकाउंट देना चाहिए। पहले आप देखिए कि आपका फॉर्म में जो मतलब फॉर्म अप्लाई किया तो उसमें जो अकाउंट नंबर डाले थे वो सही आप डाले हैं कि नहीं, अपना अकाउंट और आईएफएससी, क्योंकि बहुत सारा स्टूडेंट का क्या होता है ब्रांच चेंज हो जाता है या शिफ्ट हो जाता है या फिर मार्ज हो जाता है, जिसके कारण उसका अकाउंट नंबर वही रहता है लेकिन आईएफएससी कोड चेंज हो जाता है। तो बैंक वाले तो अपना काम कर लेते हैं, लेकिन हम लोग NSP में या स्कॉलरशिप में डाल देते हैं, बाद में शिफ्ट वगैरह हो जाता है, पेमेंट हम लोग का प्रॉब्लम हो जाता है। तो NSP एक अपना अपडेट दिया है कि अगर आपका bank validation नहीं हुआ या फिर आपका बैंक के साथ कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, NSP में वैलिडेट नहीं हो रहा, तो आपको दस दिन का टाइम मिलता है बैंक अकाउंट को अपडेट करने का। तो ऐसा स्टूडेंट जिस जिसका इस प्रकार बता रहा है your account details is not validate, तो आपको क्या करना है, आपको दूसरा अकाउंट यहाँ पर अपडेट करना है। पहले आप देखिए अपना फॉर्म में अगर बैंक अकाउंट को आप गलत डालें या फिर आईएफएससी गलत डालें तो सही आईएफएससी या बैंक अकाउंट को डाल देंगे। अगर सही सही डाला हुआ, सही से आप पहले, पहले फिल भी किए हैं लेकिन फिर भी अगर नॉट वैलिडेट बता रहा, उस केस में आपको नया अकाउंट डालना पड़ेगा, क्योंकि हो सकता है आपका बैंक अकाउंट रूरल है या फिर उसमें कोई अपडेट नहीं है, बहुत दिन से बंद पड़ा हुआ, या फिर बहुत रूरल क्षेत्र का, ग्रामीण क्षेत्र का, जिसके कारण NSP वैलिडेट नहीं कर रहा। आपको सही सही एक अच्छा सा बैंक को ओपन करना है पहले समझ लीजिए स्कॉलरशिप के लिए कौन सा बैंक अकाउंट सबसे महत्वपूर्ण है, मतलब सबसे अच्छा बैंक अकाउंट जो नॉर्मल सेविंग्स बैंक अकाउंट हो, जिसमें कोई ट्रांजैक्शन का लिमिट ना हो। सकता आपका पेमेंट अगर दस हज़ार से ज़्यादा है तो पेमेंट फेल होने का चांस रहता है, इसलिए कोई भी ट्रांजैक्शन लिमिट नहीं रखेंगे। मतलब दस हज़ार, पचास हज़ार, बीस हज़ार, तीस हज़ार अगर अमाउंट आ जाए महीना भर में तो कोई दिक्कत ना, उस तरह का नॉर्मल सेविंग्स बैंक अकाउंट देंगे, जिसमें आधार कार्ड अगर आपके स्टेट में मैंडेटरी है, जैसे आसाम को छोड़ के बाकी स्टेट में आधार कार्ड मैंडेटरी है, तो बैंक अकाउंट के साथ आधार लिंक कर लेंगे। बैंक अकाउंट को हमेशा अपडेटेड रखेंगे, मतलब ट्रांजेक्शन करते रहेंगे सौ दो सौ महीना में, जैसे अकाउंट बंद ना हो, ठीक है। तो आप पहले अपना फॉर्म को ओपन करके देख लीजिए, उसमें अगर आपका अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड सही है, फिर भी अगर वैलिडेट कर नॉट वैलिडेट बता रहा और वैलिडेट करने का अपडेट का ऑप्शन मिला है, तो नया अकाउंट को ओपन कीजिए। नया अकाउंट ओपन करने के बाद बढ़िया एस बी आई या फिर केनरा कोई भी अच्छा बैंक अकाउंट को ओपन करेंगे, normal bank account, savings account, ठीक है, ग्रामीण में नहीं करेंगे, मतलब कोई ग्राहक सेवा केंद्र यहाँ पर नहीं, मेन ब्रांच में ओपन करेंगे, वो अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड को डाल देंगे, ठीक है। और अगर फॉर्म में हम लोग गलती फिल कर दिए तो आपको एक मौका मिल गया अपना अकाउंट नंबर आईएफएससी कोड को सुधारने का। उस केस में हम सही सही अपना बैंक अकाउंट को डाल देंगे, आईएफएससी कोड को डाल के अपडेट कर देंगे, ठीक है। कोई भी दिक्कत होगा कमेंट कीजिए, हमको ईमेल कर दीजिए। और वीडियो पसंद आए तो एक ज़रूर लाइक कीजिए। और इस तरह का प्रॉब्लम बहुत सारा स्टूडेंट का साथ हो रहा, मैसेज आ रहा है या फिर मैसेज अगर नहीं आ रहा तो आप लोग nsp को ओपन कीजिए, अपना लॉगिन कर करके चेक कीजिए कि आपको बैंक अकाउंट अपडेट करने का अगर ऑप्शन दिया है तो अगर आपका बैंक अकाउंट आप गलती डाल दिए थे फॉर्म में, आईएफएससी कोड गलती डाल दिए थे, या फिर कोई दूसरा अकाउंट अपडेट करना, नॉर्मल सेविंग्स एसबीआई का है या फिर कुछ और खाता अगर अपडेट करना तो अपडेट भी कर सकते हैं, तभी bank validation यस होगा, नहीं तो पेमेंट नहीं मिलेगा, ठीक है। कोई दिक्कत है कमेंट कीजिए, वीडियो पसंद आए लाइक कीजिए, फ्रेंड को शेयर कर दीजिए, और भी ज़्यादा प्रॉब्लम है तो ईमेल कर दीजिए, ठीक है। चलिए वीडियो को अब चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए।